BSSC CGL result 2023 जो एग्ज़ाम पाँच मार्च को हुआ था, उसी के बारे में अपडेट आया है। सीजीएल में शामिल परीक्षार्थियों के लिए बड़ी अपडेट सामने आई है। बिहार एसएससी सीजीएल की परीक्षा दिसंबर महीने में आयोजित की गई थी। वहीं इस परीक्षा में पेपर के बाद परीक्षा का दोबारा आयोजन पाँच मार्च को किया गया था। उसके बाद आप अभ्यर्थी परीक्षा रिजल्ट को लेकर काफ़ी परेशान हैं। इसका क्या अपडेट है ये बता रहे हैं हम। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अप्रैल महीने के पहले सप्ताह तक बिहार एसएससी कर्मचारी चयन आयोग bssc cgl भर्ती का परीक्षा रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इससे पहले bssc cgl परीक्षा को लेकर आंसर की जारी करेगा एवं उम्मीदवारों को इस पर आपत्ति दर्ज करने का मौका भी देगा। bssc cgl के सभी चरणों की परीक्षा की आंसर की एक साथ जारी होने वाली है। परीक्षार्थी अभ्यर्थी website B S S C Bihar dot G O V dot in पर जाकर आंसर की अपलोड कर सकेंगे। आयोग ने तेईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को रद्द की गई bssc cgl की पहले चरण की परीक्षा पाँच मार्च को आयोजित की थी। परीक्षा के सफल आयोजन के बाद आप सभी स्टेज की आंसर की का इंतजार है। आंसर की आने के बाद आप आपत्ति दर्ज कराने का मौका दिया जाएगा। bssc cgl परीक्षा इक्कीस सौ सतासी पदों पर भर्ती के लिए हो रही है। तो आपके लिए ये अपडेट है कि कब तक रिजल्ट आएगा ताकि आप प्लानिंग कर सको। बेहतर ये रहेगा कि जो लोग कटअप को पार कर चुके हैं, जिनका कटअप पार हो चुका है, जिनको लगता है कि एग्ज़ाम निकल सकता है, वो मेंस की तैयारी में लगे हुए हैं, वो अच्छी तरीके से मेंस की तैयारी करें। क्यों? क्योंकि मेंस की तैयारी अगर आपकी अच्छी होगी तो आपके लिए एग्ज़ाम निकालना आसान हो जाएगा। फिर उसके लिए उसके आप नेक्स्ट स्टेप कोई और बचता नहीं है। और बिहार एसआई की भर्ती आने वाली है, बिहार एसआई की भर्ती आने वाली है, इसमें बहुत ही आपके लिए काम आएगा। तो जो बच्चे ने एग्ज़ाम देना है वो बिल्कुल सही तरीके से प्रिपरेशन में लगे रहें। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि अन्य लोगों को भी लाभ मिल सके। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।